तो पहला क्वेश्चन हमारा है कि हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? एक सौ सतहत्तर, एक सौ तीन, एक सौ बाईस या फिर एक सौ उन्यासी। तो पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? ये है एक सौ सतहत्तरवां स्थान दिया गया है। ठीक है, अब बात करते हैं उसके बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें, यानी पर्यावरण दिवस। हाल ही में जो पर्यावरण दिवस मनाया गया था, पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को मनाया जाता है। तो ये आपको याद रखना है। एक क्वेश्चन तो ये बन गया कि पर्यावरण दिवस है वो कब मनाया जाता है? पाँच जून को। ठीक है, तो पर्यावरण दिवस पर पाँच जून दो दो हज़ार अठारह को पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक यानी ई पी आई की रैंकिंग जारी की गई। मैंने हमेशा आपसे एक चीज़ बताई है हमेशा से कि रैंकिंग वाले जितने भी क्वेश्चन हैं, तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट याद रखनी है। पहली कि रिपोर्ट जारी कौन कर रहा है, दूसरी कि टोटल कितने सदस्य थे, तीसरी भारत का कौन सा स्थान है। तो पहला आंसर तो ये हो गया जारी किसने की थी, ई पी आई ने की थी, यानी पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में। ठीक है, और टोटल देश जो शामिल हुए थे वो हुए थे एक सौ अस्सी। ठीक है, भारत का स्थान एक सौ सतहत्तरवां था और दो हज़ार सोलह में भारत का स्थान एक सौ इकतालीसवां था। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर दो कि केंद्र सरकार ने हाल ही में किसानों को लेकर एक अभियान की शुरुआत की है, उस अभियान का नाम बताना है। कृषि प्रधान भारत, कृषि उपजाऊ, कृषि कल्याण या किसान मित्र। तो किसानों को लेकर जो अभी अभियान शुरू किया गया था केंद्र सरकार के द्वारा, उसका नाम क्या है? कृषि कल्याण नाम है। तो सी हो जाएगा सी उत्तर। ठीक है, यानी कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय ने कृषि कल्याण अभियान की शुरुआत की। इसके तहत किसानों को उत्तम तकनीकी और आय बढ़ाने के बारे में सहायता और सलाह प्रदान की जाएगी। कृषि कल्याण अभियान का आयोजन है और नरेंद्र मोदी के किसानों की आय है दो हज़ार बाईस तक दोगुनी करने के दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए एक जून दो हज़ार अठारह से इकतीस जुलाई दो हज़ार अठारह के बीच किया जा रहा है। ओके, और इस कृषि कल्याण अभियान में जो आकांक्षी जिलों के एक हज़ार से अधिक आबादी वाले हैं और पच्चीस गांवों में चलाया गया है। ओके गाइस, चलिए क्वेश्चन नंबर तीन कि कौन व्यक्ति हाल ही में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर नियुक्त किए गए हैं? नागेश मित्तल, रघुवीर मौर्य, लोकेश प्रताप शर्मा, महेश कुमार शर्मा। तो तीन नंबर का सही उत्तर क्या हो जाएगा? महेश कुमार शर्मा को है वो आरबीआई का डिप्टी गवर्नर है वो नियुक्त किया गया है। ठीक है, और उनका कार्यकाल जो रहेगा वो तीन वर्ष का रहेगा। नियुक्त कब किए गए हैं? चार जून दो हज़ार अठारह को नियुक्त किए गए हैं। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर चार कि हाल ही में पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया, उसकी शुरुआत कब हुई थी? पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को। पहली बार कब मनाया गया था, इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ चौहत्तर, अट्ठासी, उन्नीस सौ नब्बे या फिर उन्नीस सौ छियासठ।
बिल्कुल सही है, उन्नीस सौ चौहत्तर में पहली बार मनाया गया था, तो ए हो जाएगा सही उत्तर। ओके, अब एक चीज और, जो 2018 में मनाया गया था, जून उन्नीस सौ चौहत्तर से शुरू हुआ था पहली बार, और अभी जो 5 जून 2018 को मनाया गया था, इसकी थीम क्या थी? थीम से रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। तो इसकी थीम थी कि बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन, यानी प्लास्टिक से होने वाले कचरे को समाप्त करना। ये 2018 की थीम थी, तो इसको भूलना नहीं है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर पाँच कि केंद्र सरकार ने हाल ही में शहरी गरीबों हेतु कुल कितने मकानों के निर्माण की मंजूरी दी है? एक पॉइंट पाँच लाख, दो पॉइंट तीन लाख, चार पॉइंट पाँच लाख, पाँच पॉइंट पाँच लाख। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? एक पॉइंट पाँच लाख मकानों की मंजूरी दी है। ठीक है, केंद्र सरकार ने इकतीस मई 2018 को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत, योजना का नाम याद रखिए, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत शहरी गरीबों के लिए डेढ़ लाख मकानों का निर्माण की मंजूरी दी है। आवास व शहरी कार्य मंत्रालय ने बाईस सौ नौ करोड़ की केंद्रीय सहायता युक्त बहत्तर सौ सत्ताईस करोड़ रुपए की निवेश के साथ प्रधानमंत्री आवास योजना यानी शहरी प्रधानमंत्री आवास योजना, ठीक है, ग्रामीण वाली नहीं है, के तहत शहरी गरीबों के हित के लिए मकानों का निर्माण की मंजूरी दी है। क्वेश्चन नंबर छः कि व्यक्ति हाल ही में भारत के उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किए गए हैं। भारत के उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है वो कौन नियुक्त किए गए हैं? दिग्विजयनाथ, भंवर मेघवाल, पंकज सरन, हरीश अग्रवाल। तो छह नंबर का सही उत्तर क्या हो जाएगा? पंकज सरन नियुक्त किए गए हैं, तो सी है हमारा सही उत्तर है। ठीक है, और वर्तमान में जो पंकज सरन जो है वर्तमान में है वो रूस में भारत के राजदूत हैं, जिन्हें भारत के है वो उपराष्ट्रीय सलाहकार नियुक्त किया गया है उनतीस मई 2018 को। क्वेश्चन नंबर सात कि हाल ही में हुई घोषणा के मुताबिक किस स्थान पर पहला वैश्विक पवन ऊर्जा शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा? वेरी वेरी important question. पहला वैश्विक पवन ऊर्जा शिखर सम्मेलन कहाँ होगा? New Delhi Bharat, Hamburg Germany, Baghdad Iraq, Moscow रूस। तो सात नंबर का सही उत्तर क्या हो जाएगा? हैमबर्ग यानी जो कि जर्मनी में है, यहाँ आयोजित किया जाएगा, तो बी हो जाएगा सही उत्तर। यानी हाल ही में घोषणा के मुताबिक वैश्विक पवन ऊर्जा सम्मेलन का प्रथम संस्करण है 25 से 28 सितंबर 2018 को जर्मनी के हैमबर्ग में आयोजित किया जाएगा। पहला पवन ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2018 है वो व्यापार, नेटवर्किंग और सूचना के लिहाज से पवन ऊर्जा इंडस्ट्री के लिए लाभदायक साबित हो सकता है। तो इस शिखर सम्मेलन में दो सम्मेलन होंगे, पहला होगा विड एनर्जी हैमबर्ग और दूसरा होगा विड यूरोप शामिल है। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ कि हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के मुताबिक कौन सा रेलवे स्टेशन भारत का सबसे गंदा रेलवे स्टेशन बन गया है? Patna junction, Kanpur, LTT, Varanasi junction. तो कौन सा रेलवे स्टेशन है जो सबसे गंदा रेलवे स्टेशन है? तो क्वेश्चन नंबर आठ का सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा? बी, बिल्कुल सही है, कानपुर है वो सबसे गंदा रेलवे स्टेशन चुना गया है। यानी रेल मंत्रालय ने 25 मई 2018 को देश के सबसे गंदे रेलवे स्टेशनों की सूची जारी की थी। इस सूची में सबसे ज़्यादा गंदे रेलवे स्टेशन है वो उत्तर प्रदेश में स्थित है। रेलवे मंत्रालय ने साफ सफाई, ट्रेन और रेलवे स्टेशन पर स्वच्छता, केटरिंग और खाने पर देश भर में सर्वे किया था। इसके आधार पर रेलवे ने रैंकिंग जारी की। इस सूची में कानपुर सेंट्रल रेलवे स्टेशन है वो पहले स्थान पर रहा है, यानी सबसे गंदे रेलवे स्टेशनों की सूची में पहले स्थान पर रहा है। क्वेश्चन नंबर नौ, हाल ही में किसने मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार जीता है? Very very important question. Man Booker International पुरस्कार एडम जोय, डेविड लियर, हिनासा मीरर या ओल्गा टोकरचुक ने? तो नौ नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर क्या हो जाएगा? डी है, बिल्कुल सही है, ओल्गा टोकरचुक ने है वो बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार जीता है। तो पोलैंड के ये साहित्यकार हैं, लेखक हैं ओल्गा टोकरचुक, जिन्होंने 22 मई 2018 को प्रतिष्ठित मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार जीता था। ये भी याद रखिए कि इन्हें पुरस्कार किसके लिए दिया गया था। इनका एक उपन्यास था फ्लाइटस, तो फ्लाइटस के लिए इन्हें मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार दिया गया था। दोनों पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, पहला तो कि ये पुरस्कार किसने जीता था, किस पुस्तक के लिए जीता था, तो दोनों important है, दोनों याद रखिए। क्वेश्चन नंबर दस कि हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक स्वास्थ्य संबंधी सेवाओं में भारत का कौन सा स्थान है? एक सौ तेईसवां, एक सौ पैंतालीसवां, एक सौ अठहत्तरवां या फिर एक सौ दसवां। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत का स्वास्थ्य संबंधी सेवाओं में एक सौ पैंतालीसवां स्थान है, तो बी हो जाएगा सही उत्तर। ठीक है, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, तीन चीज़ें रिपोर्ट में जरूरी होती है, रिपोर्ट जारी कौन करता है, टोटल कितने शामिल हैं और भारत का कौन सा स्थान है। तो रिपोर्ट जारी की गई थी लासेंट के द्वारा, टोटल एक सौ पिचानवे देश शामिल थे, भारत का स्थान एक सौ पैंतालीसवां है। ठीक है, तो कोई भी रैंकिंग वाला जब भी आप क्वेश्चन करते हो तीनों चीज़ें याद करनी है, तीनों क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि ये रिपोर्ट किसने जारी की थी, लासेट ने, टोटल कितने देश सदस्य शामिल थे, एक सौ पिचानवे, और भारत का कौन सा स्थान है, एक सौ पैंतालीसवां स्थान है। ओके गाइस, ये थी आज की हमारी current affair की सीरीज, और इसकी पीडीएफ लेना मत भूलिएगा। पीडीएफ लेने के लिए आपको टेलीग्राम पे जाना होगा, टेलीग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर भी अगर आपको नहीं मिलता है तो टेलीग्राम पे जाके आप ये नाम सर्च कीजिए Prahlad Saran सर, आपको इसकी पीडीएफ, इसकी पीडीएफ नहीं, इसके अलावा जितनी भी पीडीएफ होती है जितने भी हमारे यहाँ लाइव टेस्ट होते हैं, रोज़ाना हमारे तीन लाइव टेस्ट होते हैं, तो तीनों की पीडीएफ आपको वहाँ मिलेगी। आठ बजे current affair का होता है, ग्यारह बजे है, साढ़े ग्यारह बजे आपका राजस्थान जीके का होता है, साढ़े सात बजे आपके मॉक टेस्ट सीरीज होती है। तीनों में अंतर क्या है? current affair में ये होता है कि आपका एक साल का current affair पूरा कवर होता है। मॉक टेस्ट सीरीज में इसमें इंडिया के जीके हम करते हैं, जब भारत का इतिहास है, भारत का भूगोल है, संविधान है, सामान्य विज्ञान है, इसके क्वेश्चन साढ़े सात बजे करते हैं और राजस्थान जीके से संबंधित क्वेश्चन करते हैं साढ़े ग्यारह बजे। ठीक है, तो आप तीनों ज्वाइन कीजिए ताकि आपकी तैयारी हो सके। अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल वाले बटन पे ओके करके सब्सक्राइब कर दीजिए। पास में एक बेल आइकन होता है उस पर ओके कर दीजिए ताकि जब भी टेस्ट स्टार्ट होता है उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचता रहे। ओके गाइस, और एक चीज़ और देखिए, हम पूरी कोशिश करते हैं कि किसी भी क्वेश्चन में गलती ना हो, लेकिन फिर भी अगर गलती हो जाती है तो सुधार करेंगे। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट लगता है, चाहे वो गलत लगे या फिर आपको समझ में नहीं आया हो, आप कमेंट कर दीजिए। किसी भी क्वेश्चन को गलत याद करने से बेटर है कि उसके बारे में पूछ लिया जाए। हो सकता है वही क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए और आपका एक नंबर है वो ख़राब हो सकता है। तो जिस भी क्वेश्चन से रिलेटेड आपकी समस्या होती है, कोई डाउट होता है, तो आप कमेंट कर दीजिए, वहाँ मैं आपको रिप्लाई दूंगा। ओके गाइज, और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। लाइक और डिसलाइक दोनों ज़रूर करना है। पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए, पसंद नहीं आ रहा है तो डिसलाइक कीजिए, और पसंद क्यों नहीं आ रहा है इसका एक रीज़न दे दीजिए ताकि मैं उसमें सुधार कर सकूं और ज़्यादा महत्वपूर्ण इस सीरीज़ को बना सकूं ताकि एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा फायदा हो। ओके गाइस, तो होप आपको पसंद आएगा। तो चलते मिलते हैं साढ़े ग्यारह बजे राजस्थान जीके के टेस्ट में। तब तक थैंक यू।